आज हम अपनी प्रचीन परंपराव को भूर रहे हैं भोतिक जीवन में छलिक सुपर हम अपनी आयव को जल्द बाजी अकाल मौत में ले जा रहे हैं यही कारण है कि रोज हम प्रतिक इन पेपर पर पीवी पर मोबाइल पर सब घटनाएं देख रहे हैं कारण यही है कि हम अपने संसकार को जिस ग्रंथों में महान महान लोग होएं उनको हम दर किनारा करके अपने आपको एक नया मंजीर बनाने में लगे हुए हैं और कारण यह हुआ कि हम उस मंजीर को प्राप्त नहीं कर रहे हैं और खबती जीवन नीला को समाप्त जाता है जाती पाती के भेद भाव को अंचित क्यों माना जाता है मनुस के जाती गएद भाव के बारे में तिकड़ी करते हुए युग भेद में स्पश्ट किया गया है हुआ जक्षाल मनुस में जन्यजाद को भेद भाव नहीं है उसमें न कोई छोटा है न कोई बड़ा नहीं है सभी एक समान है और सभी को मिल जूलकर अपने लक्ष की प्राप्ति करना चाहिए परवार है तो परवार के प्राप्ति करे राश्ट में रहता है तो राश्ट की प्रिकास के बारे में सोचे मिल जूलकर जाती पाती के नाम पर वर्तमान में की जाने वाली कूशनी इसका निराधार है सास्त्रों में इसका कोई कारण नहीं दिया गया है मनुष्य में जाती गट भेट भाव और एक प्रकार के समाजी कलंग के समान ही है जपी जाती गट गेरा और देश का प्रशार प्रसार भेट भाव पर अधारिक है तो पी भागवान जाती पाती के बज़ाय कर्मत पर ही दिशार करते हैं यह सब चीज को आप निकाल के फेक दीजिए इस पर अपना जीवन को बरबाद मत करिए अपने जनरेशन को इसमें से दूर रखिए क्योंकि भागवान ने भी कहा है कि कर्म पर विचार करते हैं और भक्त कभी राइदास के बारे में कहते हैं कि हरी को भजे सो हरी को होए अज्यादि पात पूछे नहीं कोई महा भारत के सांती पर पर कहा गया है कि वड में कोई उचा नीचा नहीं है सभी ब्रह्मा ने उत्पन किया है सभी प्रह्मा ने उत्पन किया ह। वडों में किसी प्रकार की शरीली भिनता नहीं है सभी मनुस्री के स्वेट पईसीना मुट्ट स्पित रख तवईत हो रहा है ब्रह्मा जी ने संपूर्ण जगत को ब्रह्मामय की बनाया था सभी लोग पवित सत कर्म करते हैं किन्तु बाद में दुष कर्म और सत कर्म के नहार पर मनुस्र बिदिन वण को प्राप्त हुए है जब ब्रह्मार सवधर्म का पत्याग करके काम पूर्वद अपसास का कारण रास्ती लोहित वणुक में हो गए तब छत्री कहा गए कुछ ब्रह्मार गौरक्षन विक्ति अपना कर किसी कर्म करके जीवन आपना करने लगे और पीले रंग के मनुस्र बैस्र कहला है इसके अलावा जो ब्रह्मार अत्त लोभी हिंसा अन्पुक्री अथा सर्फ पूजा पहो गए तो सफाई करने वाले अंग के समान काले रंग के थे वे छुद्य कहला है इस प्रकार ब्राम्हर की गूर्ण कर्म का सभाव भीन्यता के कारन वर्तों को प्राप्त्य इस प्रकार के लिए सुद्ख्रिया और धर्म निक्ट भिवाहित है निशेदने मनुस्र के चार मनों का ज्यान प्राप्ति के समान का अधिकार है मतश्र पुरान में ये बताया गया है कि ये एक पिता के चार पुत्र हो उसके एक समान जाती होनी चाहिए उसके एक समान जाती होना चाहिए इस परकार मनुस एक परमेश्व को संतान है और परम पिता परमात्मा सबका पिता है अता मानो समाज में जाती भेड नहीं होना चाहिए आज हम जो देख रहे हैं इस बिना मतलब का है हम अपने भविस के बारे में सोचे अपने केरियर के बारे में सोचे हम अपने पुरोजों का नाम को ख्याती प्राप्ते करें इस प्रकार का मानोजीत में नहीं होना चाहिए वास्तों में जाती पाती का सम्मन जन्मवस से होता है जबकि वन व्यवस्था कर्म कंसार निधालत होती है वन सब्द की पत्ती विसधाती से हुई है इसका वर्थ है कि वरन करना अत्वा चिनाव करना जो मनुस अपने गुण कर्म सभाव कंसार अपने बिवसाय को अपनाता है वा उसी बिवसाय का कहलाता है भववत गीता में भवावान ने भी अर्जुन को समझाते हुए कहा था कि मैंने गुण और कर्म कंसार चार वन की रशना की है वन विवस्था के बारे में मनु महराज ने मनु इस्तिती में इस्पशली का अठाथ सभी मनुस में जन्न से शुद्र होते हैं संसकार के कारण मनुस देश कहलाते हैं मनुस बेद कर धन करे और विप्र कहलाते हैं और ब्रह्म ज्यान रखने वाले मनुस को ब्राम्हर कहलाते हैं इस प्रकार मनुस का सभाई प्रवर्ति के धार पर समाजिक कारों में निश्पादन करने वाले को समाज की चार वण में बाटा गया है इस मण में ब्राम्ह छेत्य बेश अच्छुद्र कहा गया है वास्तों में चारों और के लोग एक ही परमात्मा की संतान है उसमें ना कोई छोता है ना कोई बड़ा है बल्कि सब एक समान है इसलिए हम अपने कर्मों पर विश्वास करें और विश्वास करने के बाद हमको अपने जीवन में अपने कुल में अपने माता पिता का नाम को दिख्यात करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने जीवन पर एक बहुत बड़ा ज्यान को प्राप्त कर सकते हैं और यही ज्यान को प्राप्त करने के लिए प्राणी संसार में रहते हुए जिस प्रकार कर्म करता है आप को भी ऐसा काम ऐसा कर्म मत करो चाहे घर में हो चाहे राष्ट में हो चाहे प्रलेश में हो चाहे दोस्त त्यारों के बीच में हो चाहे आफिस में हो चाहे किसी काड में हो चाहे किसी नौकरी में हो आप किसी प्रकार का कर्म करता है उसे इसी जन में अथवा जनानुतर में अवस्य कर्मों कंसार उस ब्रक्ति को खर्ण होना करता है और यही कर्म फल कहलाता है गौसामी तुल्सी दास ने राम चरिक मानस के अविध्याकान में देव गुरु ब्रस्पति के द्वारा देव राज को भवान की कर्मर्यादा का साव समझाते हुए इस प्रकार ब्याक्षा किया है कर्म प्रधान विश्य करी राखा जो जस्करे सोत पस्त जास चाखा कहूं न कोई सुख दुख कर राता निजिकुद करम भोग से अभरता अठास अंसार में कर्म प्रधान है कि अब नेतागिरी में हुश्का दीजिए लोग आपको फसा देंगे आपकी घर में इस्तिति नहीं है सरते रहे आपके यह खतम ऐसा क्यों करते हों कर्म करिया दो पैसा कमाईए कर्म प्रधान विश्य कर जाका जो प्राणी जैसा कर्म करता आप जैसा कर्म करोगे उसका फ कि माली जी संसार में को भी प्राणी किसी को सुख देने में समर्थ नहीं है यह मैंनी कह रहा हूं एक गोस्वामी पूर्शी दास में राम चरिक्ति मानस पर उलेख किया है प्राणी अपने की हुए कर्मों का फल भोकते हैं जन क जन ज्रांतर की हुए कर्मों का फल मिश्य प्रगट है। endroit इनको इस प्रकार कहा गया है अथात कूर्जण है पूर्जण और वर्तंज्ण में किये हुए सभी कर्म फल हैं आ इस जनम का कर्म वने हुए है यह सभी कर्म फल है अवस्वीयाता मनुस्थ के द्वारा किया हुआ यद्न बलिभूद बिना नहीं रहता है और ब्रमेत पुराण में कर्म की फन की ब्याख्या इस प्रकार की गई अथा करोड़ों कर्व वर्स वर्स बती छोजाने पर साथ अपने कर्मों का फर भोगने की बिना मनुस को छुटकारा की मुक्ती नहीं मिल सकता है इसा काम मत्कोरों की भूत पर खिले मकोड़े बनो मनुश्य यूनी में बहुत दिनों के बार आपको यूनी मिला है कि हमको क्या यहां नहीं मिलेगा हमको पता नहीं चलेगा देने वाला उपर बैठा है यहां यहां भी कोट है ना वहां बहुत बड़ा तो यहां का पूट आपकी सुम्वाई करता है वहां का आदेश करता है कि आदेश करके फिर आपको हिसाब किताब करके ठेक देता है तो जाओ वेटेर आप सब्सक्राइब यहां के कोट पर नेतागिरी कर रहें बचाओगे तो वहां नहीं बच पाओगे तो सत्य को अपने जीवन में धारान करो जाती पात की जो फूट डालों की बिराल है इसको दिमाग से निकाल के फेकिए जब ऐसा आप करोगे तो छड़िक लोग दिखेंगे अब वो भी आपकी विचार धरा में उसको विच्याटके आपके साथ आगया है अथा सुब असुब जिस प्रकार करोगे उसके अबरूप धर आपको मिले बनारस में मदन मोहन मालवी जी के पास एक देखती गया उन्होंने कहा मालवी जी मैं अगर आपको सव गाली दूंगा देखें तो क्या बोलो गया मालवी जी एकी सब दो बोले कि मैं अपना मुझ क्यों खरापता हूँ मैं अपने पुन्य को क्यों बरवातता हूँ यह सी हमको आपको लेना चाहिए कि गजेंदे मौक्ष की देख लीजे कथा वह हाथी को कोई साथ ने दिया कि अगर पूर जरम में कुछ अच्छा किया था उसका लेका जोग हुआ कि इस कर्मों को फल को अठारा पुरान में बेद व्यास में दो ही बात कहां है कि परोग कारपुन्य है और दूसरों को पीरा पहुंचाना पाप है किसी को छती करोगे या किसी की जीवर या उका में लात मारोगे तो क्या होगा कि कश्क मिलें वास्तों में यहीं पाप और पुर्ण का सही ब्याठते हैं शमल कुवार का विच्छरीत देख लिजिए उसक्यांसार ही राजा दसरत में हल पाएं इस प्रकार समल कुवार के माता पिता पुत्त वियोग में मरें उसी प्रकार अलाजा दसरत की भी अपने शरीर को पुत्त वियोग में चाजिए वहां पर भी जब भगवान को चौदा साल का बनवास हुआ और जब समंद्र रत को अपस करो भगवान सी राम का अधेश था कि समंद्र रत को आगे बढ़ाओ आदेश याने आदेश यह सत्य है जो निकलता है फिर भूल के नहीं आता है यह सत्य है और पाप कर्म से सरीर नहीं पाप कर्म से सरीर नहीं अंत्मन तक आहात होता है इस बारे में मरकंडे पुरा में कहा गया है कि पैर में काता लग जाने पर केवाद एक ही जगा पीरा का आइसास होता है कि पाप कर्मों का फल शरीर और मन दोनों नियत्तर सूल में शूपते रहते हैं रात धिन आपको सुने नहीं देगा यदि जाने अंजाने में मनुस कोई पाप कर गया हो उसके सच्चे मन में प्रस्यताप करने से उसका पाप नस्थ हो जाता है इस प्रकार सी पुराण में कहा गया है कि प्रस्यताप ही पापी की परम दिस्थेपी है प्रसाफ इसकी के अंजाब जो मनुस पाप कर्म हो जाने पर सच्चे हैं से प्रस्यताप करता है उसे पाप से मिल्टी हो जाती है मैं किसी कुमार दिया, किसी घर में आग लगा दिया, किसी रस्ते में में रोड है, मैंने तार बन दिया, आया कोई बिक्ती रात के आया, ये हो गया, कहीं मैं बम फेक दिया, कोई बिक्ती अपनी ठेला से अपना जियों ने अपना चला रहा है, उस ठेला को मैंने तोल दिया, बिना मतलग की बात एक दिसने को बोल कर मैंने दंगा करा दिया, इससे नहीं बचो गया, इक करम विधान का लिष्ट है, उस सीव पुराण में ये बताया गया है, अंसान इस पाप कर्म के जाने पर सक्चे हिर्दय से प्रस्यताप करता है, और वह पाप से दिमिक्त हो जाता है, पाप ठीपाने में भूद बढ़ता है, तक मनुष साथ जल्मों तक कोड़ी, दोकी, लपुस्तर करता होता है, पाप छोटा हो अथ्वा बढ़ा हो, उसे किसी धर्म दवाई लेने पर रोक नश्ट हो जाते हैं, पाप कुन कर्मों के समन्ने एक लोग की कथा है, मनुष प्रगत अनेक आत्माय स्वर्ग पर जा उपस्तित होई, बहुत सी आत्माय स्वर्ग में जाके कथी होगी, धराम राज ने सभी की परिच्छा लेने के लिए दो कागस दिये, धराम राज ने सभी की परिच्छा के लिए दो कागस दिये, अब उन पर अपने अपने पाप पुन लिखने को कहा, पुन आत्माय स्वर्गत अपने पुन को बढ़ा चढ़ा कर लिखे, यहां तो बज्जा हो गया, बढ़ा चढ़ा कर लिखे, कि दो पापों को छिपा लिया, इसके दिपित कुछ आत्मा है, अपने पूल कर्मों का विस्तार, विस्तार देकर पाप को यागर किया, उनकी निकृति का उपाय करना देना चाहिए, उन सभी आत्माओं के दोनों का आगसी अमराज के सम्मुख पहुचे, उन्होंने अपने परम कर प्रगट करने में निश्किता को उपाय जानने वाले को स्वर का रस्ता दिखाया, असेश को नरक को भेजा, इस प्रकार इस प्रश्ता है कि हंकार से बसी बूत होकर अपने छुद्ध पुन्य कर्मों को प्रश्यात करना सद्यती है, बढ़ना है, इसी मार्ग में चल का हम पुन्य कर्म के अमरित बेला को प्राप्त कर लेते हैं, यानि ये डाकु था, उसका काम था, चोरी करना, धकैती करना, राच पे किसी घर में आग लगा देना, बैले गाली को प्रोल फाल फेकना, महलाओ अगर निकल रही है, उनका सोना चादी का हरन करना, ये उसका तुप्ति था, परवार भी था, करते करते एक दिन, रात की सोया, क्योंकि ग्रम मुर्त जो होता है, उस समय भगवान, आकास मार्ग में भ्रमल करते हैं, जिसकी छाया से, जो सत्त्र पुरु से, उनको अभास हो जाता, उर्जा, उसाकाल को, इसलिए, बहुत बड़ा प्रभावसाजिक काल कहा रहे, उसाकाल, क्योंकि उसाकाल में, दवाई नहीं मूती, दवा मूती, हो बिक्ती चार बजे हुट गया, और सब सोच रहा है कि उस महिला को मैं सोना लोटा, उसका जेवान लोटा, उस दादो का मैं गारी घोना को जला दिया, इसके घर में आग लगा दिया, वहाट ना धकैती लाया, और यह सब करते करते, मैं कि जो कर्ब कर रहा हूं, अच्छा नहीं हूं, और सब को प्याग करके, एक नदी किनारे गाओं में एक आश्रम था, वहाँ एक महात्मा गी धोनी में बैठे तब इस्या करते हैं, वहाँ पहुंचा, महात्मा उस दाखू को देखकर भगा वहां से, अगर गुरुजी, आज मैं को लोग से हूं, शर्लागत आपके चल्ल में हूं, आप मत दरी, गुरुजी को हिम्मात आई, बैठे, ताबो डापूने का हम हराज, बहुत अनर्थी कि बहुत पाफ्ती, प्राता काल, कोई चेचन्य सक्की मुझे उठाई, तो यहां पूरु जर्म को जुड़ा हुआ है, और इस सब से, मैं कैसे मुक्त होना चाहता हूं, कोई मुझे उपाई बताईए, तो जो ज्यानी होगा, जो आप की उमन में ज्यादा होगा, वह आपको ज्यान देगा, बराबरी वाला तो आपको लड़वा रहा है, मज़ा ले रहा है, आप फस्रे है, क्या मिल ला है? कुछ मिल ला है, कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं कौन हूं क्यों जन मिलिया हूं मिया जन मिलेने क्या प्रोजन है क्या मैं लड़ाई जगड़ा के लिए जन मिलिया हूं इस प्रकार की प्रवर्ट्टी जिसमें ठी उसको आत्मी जिंतन हुआ मैं राट जिन अपने आश्रम के जन्दा दिया लाल जंदा इसको ले जाओ पुर्य तिरत में भ्रमा करो और जिस तिरत में तुम इसनान करोगे वहां इस भज को इसनान कराओगे और जिस तिरत में भज यगत लाल से सफेद हो गया तुम सारे कर्मों से कि यह मेरे गुरू का सब्सक्राइब कंदे में रखा संपूर पीरत गया वो डापूर मगर कहीं भी वह जंदा लाल से सफेद नहीं हुआ अब गुरू का ध्यान लगा हुआ था गुरू जिन भी जंदा दिया है फिर आस्रम क्यों राया देखा कि दो महिलाओं को तीन लोग पकल कर उनके शरीर के अभूसर को निखाल रहे हैं उनकी इज़्जत ले रहे हैं तब उसने सोचा कि कर्म जो पहले में करता था और आज गुरू को सब्दे आया हुआ है और मुझे फिर मैं बात धो रहा हुँ उसने तर्वाल लिया उनका के अवलों को मार दिया नारी स्वतंत हो गये वही पर वह जंडा सपेद हैं यह कर्म गपा ऑगे चलके घ्रस्त आस्रम का सत्यवादी बिक्ती बना जो अपने गाउं में सत्य का धर्म का बहुत बड़ाल कि पचार पसा करेंद बना आपको या वीडियो अच्छा लगता है आप शेयर करिए लाइक करिए ताकि आपके जीवन में इस लाइक वीडियो देखने से परवड़ता लाए लक्ष की और बढ़ है बखवास की और मत बढ़ है तभी आपका जीवन सपर होगा ओम साही राम जया साही